इस वीडियो में आप लोग को एक अपडेट देने वाला हूं जो कि केस से जुड़ा हुआ है। बिहार तकनीकी सेवा आयोग के ऊपर जो केस हुआ था उनसे रिलेटेड जो एक अपडेट आई है वो मैं इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ। जो इकतीस सौ उनचालीस दो हज़ार इक्कीस का केस है उसी के रिगार्डिंग जो लिस्टिंग नहीं हो पा रही थी उसका लिस्टिंग हो चुका है और कब तक सुनवाई होगी डिटेल्स मैं आप लोग इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया जरूर से एक लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट जरूर से करके रखिए, जिससे कि आने वाले ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे ये इकतीस सौ उनचालीस सी डब्ल्यू जे सी इकतीस उनचालीस केस का जो ये ऑर्डर है, स्टेटस है, वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। जो इसमें जो अभी करंट कॉज लिस्ट का जो लिस्टिंग नंबर है वो एक सौ बासठ दिया गया है। ये आज के डेट में अपडेट किया गया है सात आठ बजे, तो आप लोग देख सकते हैं। कल तक में इसका जो, जो नेक्स्ट हियरिंग था तीन अगस्त का वो नहीं हो पाया था लिस्टिंग इसका, जिसके कारण से आज इसका लिस्टिंग हुआ है। और जो इसका लिस्ट जो नंबर मिला है एक सौ बासठ नंबर मिला है, जो कि बहुत ज़्यादा है। एक सौ से कम रहता तो इस वीक में जो इसका सुनवाई था वो हो जाना चाहिए था, लेकिन एक सौ बासठ है सीरियल नंबर, तो हो सकता है नेक्स्ट वीक में इसका सुनवाई होगी, क्योंकि इसके जो, जो जस्टिस थे अनिल कुमार सिन्हा वो वीक लीव पे थे और अभी उसका डेली कॉज लिस्ट में है, अभी वो डेली सुनवाई करेंगे, जिसके कारण से ये नेक्स्ट वीक तक में इसका सुनवाई हो जाना चाहिए। इसमें जो आप लोग देख सकते हैं एडवोकेट जो है वो पेटिशनर का ओनली वन एडवोकेट है और रिस्पोंडेंट का आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं तीन चार पाँच एडवोकेट है जो रिस्पोंडेंट के तरफ से। तो जो केस किए हैं उसके तरफ से ओनली वन वकील है और जो, जो रिस्पोंडेंट है जिसके, जिस पे केस हुआ है उसके तरफ से चार पाँच वकील है। तो मैक्सिमम चांस है कि इसमें जो केस का है सुनवाई, अभी ये बहुत ही अहम मुद्दा पे ये केस है, इसमें अगर उन लोगों के पक्ष में अगर सुनवाई हो जाती है, उन लोगों के पक्ष में अगर फैसला आ जाता है तो जितने भी फ्रेशर कैंडिडेट है किसी का भी नहीं होगा, जो भी एक्सपीरियंस होल्डर होंगे उसी को होगा। तो ऐसा चांस बहुत मिनिमम है, मैक्सिमम चांस है ये केस डिस्पोज हो जाएगा। और आप लोग देख सकते हैं ये इकतीस छब्बीस जुलाई और इकतीस जुलाई को भी इसमें इकतीस जुलाई को मुकेश कुमार जो है प्रशांत कुमार शाही उसका ही उसी के द्वारा इंटरवेन, मतलब जो वकील है इंटरवेन किया गया, जो कॉन-, कॉन्ट्रैक्ट यूनियन जो जेई सब का था उनका सुनील कुमार चतुर्वेदी एंड ओ आर एस इसके तरफ से फिर एक इंटरवेन और किया गया है। तो ये केस का मैक्सिमम चांस है डिस्पोज हो जाने का। तो आप लोग अभी एकता बनाए रखिए, जो अपने में ही लड़ाई झगड़ा मत कीजिए, दो हज़ार उन्नीस अठारह सीनियर जूनियर नहीं कीजिए। अभी ये केस को हटाना बहुत ही बेहद ज़रूरी है। तो आप लोग मिल करके एक साथ खड़े रहिए जब तक कि ये केस नहीं हट जाता है। उसके बाद आप लोग जो एकता का परिचय दीजिए, रिजल्ट जल्द से जल्द जारी होगा। ये जैसे ही ये केस स्टे हटता है तो रिजल्ट आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। तो ये अभी नेक्स्ट वीक तक में हियरिंग हो जाना चाहिए। आप लोग दुआ कीजिए कि जल्द से जल्द इसका हियरिंग हो जाए। तो वीडियो में आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डाउट क्वेरी हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो ज़रूर से एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, ताकि जब भी कोई अपडेट आए तो मैं इस चैनल के माध्यम से ऑथेंटिक और जेन्युइन अपडेट जो भी आती है मैं देता हूं। तो आप लोग ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं ताकि कोई भी अपडेट आए तो आप उसको मिस नहीं करोगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और थैंक यू.